Hi friends, welcome back to our channel. तो आज हम बनाएंगे crabs का आगरी स्टाइल रसा की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो ये हम ये Crab है, इसके हम जो पैर होते हैं वो निकाल के लेंगे और वो छोटे छोटे पैर होते हैं वो फेंकना नहीं, इसे हमें आगे यूज़ करना है और इसे हमें बीच में से ही कट कर लेंगे और जो कचरा होती है इस तरह ये हम साफ़ करेंगे। और ये देखिए अच्छी तरह साफ़ हो चुका है। ऐसे ही हम सारे Crab साफ़ करेंगे। मैंने तीन crabs लिए थे और जो इसके छोटे छोटे जो पैर होते हैं ना वो हम के लेंगे। इससे ही बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है हमारे रसा को। अच्छी तरह से कूटना है। थोड़ा सा कूटने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और पानी ऐड करने के बाद ये देखिए ऐसे मिक्स करेंगे और ऐसे छान के लेंगे हाथों की हेल्प से और ये पानी हम crabs में ऐड करेंगे। ऐसे हमें दो बार प्रोसेस करने इसे सेम। थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर से इसे हम ऐसे छान के लेंगे। छानने के बाद इसे हम फिर से यूज़ नहीं करेंगे, उसे हमें फेंक डालना है। और ये देखिए ऐसे हमें उसका जूस निकालना है। अब हम चलते हैं इसका आगे की प्रोसेस की तरह। तो ये जो इसके पैर है ना, इसे हल्के हाथों से हमें फोड़ना है क्योंकि खाते समय आसानी होगी। और अब हम चलते हैं लहसुन कूटेंगे। ये मैंने थोड़ा सा लहसुन लिया है, अदरक का टुकड़ा लिया है, एक हरी मिर्च और धने के पत्ते लिए। पहले इसे हम कूट के लेंगे अच्छी तरह। इसे हमें अच्छी तरह कूटना है। इसे कूटने से ही बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। और मैंने साइड में टोप रखा है, टोप में हम ऐड करेंगे तेल। ये मैंने तीन बड़े चम्मच तेल ऐड किए और इसमें हम एक टमाटर और जो रोस्टेड ड्राई कोकोनट है वो ऐड करेंगे। वो भी मैंने दो बड़े चम्मच लिए हैं और इसे भी अच्छी तरह हम कूटेंगे और ये हम तेल में ऐड करेंगे। और हाई फ्लेम पर इसे हमें सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए इसे सौते करना है। और इसके बाद जल्दी सौते होने के लिए इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करने के बाद इसे फिर से अच्छी तरह मिक्स करना है और दो से तीन मिनट के बाद इसमें हमें ऐड करने हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच red chilli powder, one teaspoon garam masala powder. थोड़ा सा मुझे Red Chilli Powder कम लग रहा था इसलिए मैंने और वन फोर्थ टी स्पून ऐड किया है। और तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए और इसे हमें अच्छी तरह मिक्स करना है। और इसमें हमें हरी मिर्च भी ऐड की थी इसलिए कम ही ऐड कीजिए। मिक्स करने के बाद इसमें हम ये crabs है ये ऐड करेंगे। और crabs ऐड करने के बाद इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करना, थोड़ा सा इसे हमें मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद ये मैंने आलू लिया है, छील के लिया है, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हो या ना डाल सकते हो। और इसे भी हम मिक्स करेंगे। थोड़ा सा मैंने पानी और ऐड किया है और इसके ऊपर ढक्कन रख के हमें इसे पकाना है। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक हमारे आलू पक ना जाए, तब तक हमें पकाना है। और बीच में एक दो बार हमें ऐसे चेक करना है।
और अब हम आलू हमारा चेक करेंगे पकाया है नहीं, और हम चेक करेंगे हमारा आलू पक चुका है या नहीं। ये देखिए अच्छी तरह पक चुका है और इसे लगभग 10 मिनट लगते हैं। और आलू पकने के बाद ये मैंने वन टीस्पून kokam का अगड़ लिया है। अगर आपके पास kokam जूस ना हो तो आप इसमें लेमन जूस या फिर हम kokam ऐसे ही ऐड कर सकते हैं। बॉईल होने के बाद इसे गैस फ्लेम हम बंद करेंगे और धनिया के पत्ते के साथ गार्निश करेंगे और ये हमारे Crab की रेसिपी बन के रेडी है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।